SSC CGL और CHSL 2023 बहुत नज़दीक है और इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि लंबे टाइम तक पढ़ाई के लिए बैठना। अब एक साइंटिफिक तरीका होता है किसी भी चीज़ को अचीव करना और सबसे ज़्यादा ऑप्टिमम भी रिजल्ट प्रोवाइड करता है। इसलिए इस वीडियो में हम लोग पूरे डिटेल में चीज़ को डिस्कस करेंगे और ये चाणक्य नीति होगी साइंटिफिक तरीके से, जो बहुत तरीके से आपको देखने को मिलेगा कि एंशिएंट टाइम्स में भी इन चीज़ों का इस्तेमाल हुआ करता था। So the first thing is that कि how to study for at least eight hours for S S C G L C H S L दो हज़ार तेईस। अब ये तो सिर्फ सी जी एल और CHSL के लिए नहीं रहेगा लिमिटेड, ये अदर एग्जाम्स के लिए भी इक्वली ही इंपॉर्टेंट होगा अगर आप किसी और एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो। एक आपको नोट मैं स्टार्टिंग में देना चाहता हूँ कि if you are watching this video then focus on the quality not the fanciness, क्योंकि मेरे पास बिल्कुल बिल्कुल वाइट में वाइट बोर्ड दिखेगा और ब्लैक कलर के आपको लेटर्स दिखेंगे, फॉन्ट्स दिखेंगे, इसके अलावा इसमें कुछ नहीं होगा। तो आप प्लीज़ क्वालिटी पे फोकस करना, ना कि डिज़ाइनिंग और फैंसीनेस पे। सबसे पहली चीज़, 45 डेज है अभी से नियरली सी जी एल 23 के लिए। आपको 23 के लिए सी जी एल के लिए आपको 10 प्लस आवर्स देना पड़ेगा सी जी एल 23 के लिए मिनिमम एटलीस्ट। अगर आप अभी से एज अ बिगनर भी अगर आप क्रैक करना चाहते हो तो I am talking about as a beginner, लेकिन अगर आप ऑलरेडी इस चीज़ में पहले से पढ़ाई कर चुके हो तो आप 8 आवर्स लेके भी चल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है अभी CHSL 23 के लिए और उसके लिए 8 hours plus will be sufficient, totally sufficient रहेगा, ज़्यादा उसके लिए आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। Now here come the first thing. सबसे पहला चीज़ है डिस्ट्रॉय प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन का मतलब होता है कि टालना, किसी भी चीज़ को टाल देना। आपको कोई काम अगर आज करना है, फॉर एन एग्जाम्पल आपको एक टॉपिक पढ़ाई करनी है, मैं बताऊँ एस आई सिंपल इंटरेस्ट पढ़ाई करनी है, आपने सोचा आज की डेट में पढ़ाई करूँगा, बट आपने इसको टाल दिया कि अब मैं इसको कल कर लूँगा, आपने फिर इसको टाल दिया कि मैं इसको परसों कर लूँगा। This is called procrastination. आप चीज़ों को हमेशा पोस्टपोन करते हो। ये सबके साथ होता है, किसी भी प्रिपरेशन में होता है, बट इसको अवॉइड किया जा सकता है, बिल्कुल डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। इसको कैसे? आप अपना शेड्यूल बनाओगे। कैसे शेड्यूल बनाओगे? जैसे आपको कल क्या करना है उसकी शेड्यूल आपकी आज रात को तैयार हो जानी चाहिए। आपको एक डायरी का यूज़ करना है, उसमें टॉपिक्स को लिखने हैं कि आप नेक्स्ट डे क्या स्टडी करना चाहते हो। That should be your first thing. कल की तैयारी आज से होती है, तभी आपका कल बेटर होगा, बेहतर होगा। तो उसके लिए आपको आज इस चीज़ को नोट डाउन करना पड़ेगा आज रात से। सेकंड थिंग, टफेस्ट टॉपिक। सबसे पहले आपको दिन की शुरुआत करनी है सबसे टफेस्ट टॉपिक के लिए। एक बहुत ही बेसिक चीज़ है कि कोई भी इंसान का जो मन होता है वो उसको क्या कहता है कि चूज ए ईजी पाथ, पहले ईजीएस्ट चीज़ करो, बाद में हार्ड चीज़ पे जाएंगे, हार्ड टॉपिक को उठाएंगे। नहीं, अगर आप रियली डिटरमाइंड हो किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए, then you should give your best at the very early hours of studies. मतलब कि आप जब फ्रेश होते हो, आप सुबह उठे, आपने अपना जो भी चीज़ें किया, मैं क्या भाई बताऊंगा क्या करना है, बट उसके बाद जैसे ही आप पढ़ाई पे जाओगे, जो सबसे टफेस्ट चीज़ है उसको आप सबसे पहले टैकल करोगे और वो आपके first half of the day में अचीव हो जाना चाहिए।
क्योंकि सेकंड हाफ के लिए फिर आप उस चीज़ को आपके दिमाग में एक ऑलरेडी ब्रेन में वो डोपामिन आ जाएगी, yes you have achieve something, एक दिन में आपने अचीव कर लिया है, now the rest is very easy things for you, वो इजीली आप अचीव करके चले जाओगे। Start with the toughest topic, this is very important. Be pragmatic, practical रहना है। मैंने कुछ वीडियोस देखे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेता, बट ये जो टेक्निक होती है, don't follow this technique, 25 minutes technique. अब मैं बताऊँ 25 मिनट्स टेक्निक क्या होती है। 25 मिनट्स की टेक्निक बताती है कि अगर आप 25 मिनट तक बिल्कुल 100% फोकस हो गए पढ़ाई करते हो तो ये आपकी मैक्सिमम टाइमिंग्स है, इसके ज़्यादा आप कर ही नहीं सकते हो फोकस, तो इसके बाद आपको एक ब्रेक लेना चाहिए। बिल्कुल अग्रीड, बट बहुत लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं और बताते भी हैं इस चीज़ को फॉलो करने के लिए, बट वो भूल जाते हैं कि यहाँ पे क्लॉज है 100%, 99%, 90%। Now you think how much percent of the students are doing this? 90%, 80%, 85% focus के साथ कितने स्टूडेंट्स एटलीस्ट 25 मिनट्स भी पढ़ पाते हैं? बहुत कम। So I will be talking about वो लोग जो ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि चीज़ों को अचीव किया जाए with at least 50% focus. This is this much is required, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है आपको। आप 25 मिनट का टेक्निक को फॉलो नहीं करोगे, ये आपके लिए प्रैग्मेटिक प्रैक्टिकल नहीं है। आप 50% फोकस के साथ करो, बिल्कुल नॉर्मल जैसे पढ़ाई करते हो वैसे पढ़ाई स्टार्ट करो। Give your best shot for at least 50 minutes. 50 minute तक कंटिन्यू रखो, एक घंटे तक कंटिन्यू रखो, उसके बाद ब्रेक लो। ये आपको करना है। आप ये 25 मिनट्स टेक्निक को फॉलो मत करना है, बहुत ज़्यादा आइडियल केस है, हाइपोथेटिकल वर्ल्ड में काम आएगा, नॉर्मल जीवन में ये काम नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि 100% focus is impossible. Make sure I am talking about the bulk of the mass, मैं मासेस की बात कर रहा हूँ, नॉट द एक्सेप्शंस। बीच में एक 30 सेकंड्स का ब्रेक लेके मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप CHSL 2023 की तैयारी कर रहे हो तो चक्षु पब्लिकेशन की टारगेट क्रैक एग्जाम एक बहुत बेहतरीन चॉइस होगी आपके लिए। यहाँ पे आपको 2500 के आसपास एमसीक्यू क्वेश्चंस मिल जाएंगे, जिसके बेहतरीन एरर फ्री आपको सॉल्यूशंस मिलेंगे, 20 प्रैक्टिस मॉक्स मिलेंगे जो कि टीसीएस पैटर्न बेस्ड पे रहेंगे, रिसेंट पैटर्न्स पे, और यहाँ पे भी आपको error free and best tricks का सॉल्यूशन दिया जाएगा। साथ ही में 7 सॉल्व पेपर्स होंगे जहाँ पे कि आपको 2022 के टीसीएस पैटर्न बेस्ड के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, विच इज़ वेरी हेल्पफुल आपके लिए, पेनिसी का काम करेगा CHSL 2023 के लिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप DESCRIPTION में लिंक चेकआउट कर सकते हो। Now the fourth thing is breakup, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ब्रेकअप बहुत मायने में इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको हर 50 मिनट के बाद 15 मिनट का एटलीस्ट ब्रेक लेना है। किसी की बात मत सुनो, 5 minute break, 2 minute break, no, take at least 50 minutes. 50 minute अगर आपने पढ़ाई किया 50 टू 60% फोकस के साथ, take break for at least 15 minutes. These are all scientific things. ये आपके ब्रेन को चैलेंज करेगी। आप बिना किसी लॉजिकल चीज़ों के किसी को फॉलो मत करना। आई विल रिकमेंड दैट आप मेरे को फॉलो करो, किसी और को फॉलो करो, लेकिन लॉजिकल चीज़ों को फॉलो करो एटलीस्ट। हर 3 घंटे के बाद आपको 30 मिनट्स का ब्रेक लेना है। It can be anything, it can be a nap, it can be your siesta, it can be your any friendly gossip, anything, but तीन घंटे के बाद आपको लेना ही है। तीन, तीन बार आपने पचास मिनट दिया टाइमिंग, थर्टी मिनट्स ब्रेक बहुत कंपलसरी है लंबे टाइम तक जाने के लिए। एक चीज़ मैं आपको बताऊं, एक बहुत फेमस कोट है, मैंने कहीं पे सुना था, I don't know remember right now मैंने कहाँ पे सुना था, बट वो बताया था वहाँ पे कि ये जो जर्नी होता है ना स्टडीज़ का, this is not a marathon, sorry this is not a sprint, this is a marathon. और यहाँ पे हर रोज़ every day is a sprint. तो आपको मैराथन अचीव करने के लिए एवरी डे एक स्प्रिंट जाना है और उस स्प्रिंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ब्रेक्स लेके चलो, वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, health is wealth, very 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 important. मैंने बहुत लोगों को देखा कि वो लोग अपने किसी भी स्ट्रेटेजीज में, किसी भी चीज़ों में वो हेल्थ को कभी भी इंक्लूड नहीं करते हैं, which is a which is a fallacy in their techniques and it's a farce. क्योंकि अगर आप हेल्थ कॉन्शियस नहीं हो तो बहुत मायने में आप बहुत चीज़ों में पीछे रह जाओगे, and it applies to anything. Thirty minutes का एक्सरसाइज मस्ट है आपके लिए एटलीस्ट। अगर आप जिम फ्रीक हो तो आप एक घंटे भी करो, which is very important, including meditation and yoga alternatives, depend upon it, totally depends upon you कि आप क्या करना चाहते हो। अगर योगा मेडिटेशन में से कोई भी करना चाहते हो तो आप ज़रूर करो। मेंटल हेल्थ इक्वली इंपॉर्टेंट है कंसिडरिंग अभी जितना स्ट्रेस चलता है। Soothing music is very important. जो म्यूजिक आपको अच्छा लगता है, जो आपके ब्रेन को थोड़ा शांति दे, उसको सुनो and use this music to study topics like maths, reasoning, it helps a lot. मैं आपको बताऊं, मैंने एक चीज़ को खुद इस्तेमाल किया है। जब लंबे टाइम तक पढ़ाई करना होता है, फॉर एन एग्जांपल मैं बताऊं आपको, आपने मैथ्स चूज़ किया कि आपको तीन घंटे आज मैथ्स पढ़ना है, थ्री आवर्स। आपका अपना जो बेहतरीन म्यूजिक है जो आप सुनना चाहते हो उसको लगाओ हेडफोन में, प्रैक्टिस स्टार्ट करो। You are doing practice not studying. Practice के टाइम बहुत हेल्प करेगा म्यूजिक, क्योंकि दिमाग आपका एक डायरेक्शन में बढ़ जाता है कि yes this is the question, ये तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होगा, आपके ब्रेन में हिट करेगा और आपके ब्रेन में एक सूदिंग म्यूजिक जाएगी। वो एक तरह का डिस्टर्बेंस है जो कि एग्जामिनेशन हॉल में आपको देखने को मिलता है, but it can be useful, it can be useful if it's soothing. तो आपको उसको इस्तेमाल करना है। वो एक टाइप, एक टाइप का डिस्टर्बेंस भी है और एक टाइप का आपका सूदिंग म्यूजिक भी है। तो अगर आप डिस्टर्बेंस को अपने म्यूजिक में कन्वर्ट कर लेते हो तो आप अपने अंदर से सबसे बेस्ट निकाल सकते हो। तो इस चीज़ का आप इस्तेमाल ज़रूर करें, specially for maths and obviously reasoning बहुत इंपॉर्टेंट है। English एंड जीके के लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते क्योंकि वहाँ पे आपको समझना पड़ता है हर चीज़ को, बट यहाँ पे प्रोसेस को फॉलो करना है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। Social media number six, very very important. एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है ये, मैंने सुना था मिस्टर चेतन भगत से, उन्होंने कहा था कि लिमिट योर एंटरटेनमेंट। आज के डेट में एंटरटेनमेंट की कमी नहीं है, चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट है। अगर आप कोई भी ऐप खोलो, हर चीज़ में एंटरटेनमेंट जुड़ गया है, इंफोटेनमेंट हो गया है, एजुटेनमेंट हो गया है। एंटरटेनमेंट को लिमिट करना है आपको। सोशल मीडिया बहुत अच्छा चीज़ है, बहुत ज़्यादा आपको इसको छोड़ना नहीं है। Don't totally distract yourself from social media. Social media is WhatsApp, F B, Insta. Don't totally अपने आप को वहाँ से उखाड़ के नहीं फेंकना है। Don't uproot yourself, but I will recommend you, I will recommend you never watch reels and shorts और एफ बी वॉच। ये क्या है, आपकी ये ब्रेन को यूज़ करने का टाइम ही नहीं देता है। लाइक आपने एक शॉर्ट्स ओपन किया या आपने एक रील्स ओपन किया इंस्टा पे, आपने ये देखा, अब आपको अगला प्रोसेस क्या करना है, यू जस्ट स्वाइप इट। आपने स्वाइप किया, एक और दिखा, वो अच्छा लगा खराब लगा, यू डोंट नो, अच्छा लगा तो आप उसको दो बार देखोगे, नहीं अच्छा लगा विल जस्ट स्वाइप इट। तो एक बार अगर आपने उस चीज़ को करना स्टार्ट कर दिया, thirty minutes one hour will be gone in a vanish. तो प्लीज़ इसको आप अवॉइड करो, इन तीन चीज़ों को अवॉइड करो, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपने फ्री टाइम पे सोशल मीडिया ज़रूर यूज़ करो। Use family as a social media, very important. अपनी फैमिली का इस्तेमाल करो एज सोशल मीडिया। लोगों से बात करो, अपने घर में लोगों से बात करो, it will really help you. Space, ये तो सबके लिए, हर स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है कि उनका एक प्रॉपर स्पेस होना चाहिए, उसको बार बार चेंज नहीं करना चाहिए। Don't use your bed as a space. Fix करो टेबल को, टेबल पे पढ़ाई करो। बैक में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, थोड़ा सा क्वेश्चंस यूज़ करो। लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप बैठोगे तो बैक में, नेक में आपको इश्यूज देखने को मिलेंगे। क्वेश्चंस यूज़ करो, थोड़ा सा हेड डाउन करो। Very important, these hacks are really important, please do it. क्योंकि अगर आपको लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो, दो साल बाद आपको स्पॉन्डोलाइटिस हो जाएगा नेक में, ये ध्यान में रखना। Career is important but health is equally important. अगर आपने पैसा कमाया उसको एंजॉय नहीं कर पाए, then it's worthless, useless, totally बकवास हो जाएगा फिर। नैप, एक इंसान उतना एनर्जेटिक हो सकता है नेक्स्ट डे जितना अच्छा वो एक दिन या एक रात से पहले स्लीप लेता है। Eight hours sleep is necessary, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ एट आवर्स एटलीस्ट आप स्लीप लो। एट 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 को फॉलो करो, eight eight eight, eight hours sleep, eight hours studies, at least eight hours your other things. अब ये अदर थिंग्स को आप एट आवर्स को या तो यहाँ दे सकते हो या यहाँ दे सकते हो, that totally depend upon, that totally depends upon you, but ये दोनों में कमी नहीं होनी चाहिए। दोपहर में एटलीस्ट एक घंटे का आपको सिएस्टा लेना है, यानी कि लंच के बाद का जो खाना होता है उसके बाद जो आपको सोना होता है, यहाँ पे आप एक घंटा नैप ज़रूर लो, सिएस्टा ज़रूर लो, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आपको एनर्जाइज करेगा, रिफ्यूल करेगा आपको। Now food, one more thing, timely खाना बहुत इंपॉर्टेंट। स्नैकिंग नहीं करना है। स्नैकिंग मीन्स एक बहुत कॉमन टर्म है जो जिम वगैरह जाते हैं उनको पता होगा कि स्नैकिंग का मतलब होता है कि अगर आप उठे, आप अपने किचन में गए, आपने कैबिनेट ओपन किया, आपको दिखा कि कुछ भी रखा हुआ है, for for an example biscuit रखा हुआ है, चिप्स रखा हुआ है, कुछ भी स्नैक्स रखा हुआ है, आपने उठा उसको खा लिया। This is called snacking. इसको अवॉइड करना, क्योंकि इससे क्या प्रॉब्लम होगा कि आपकी कैलोरी इंटेक्स बढ़ जाता है सडनली, एंड लो कैलोरीज बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप लंबे टाइम तक स्टडीज़ करना चाहते हो। वेजेस को इंक्लूड करो, सूप्स को इंक्लूड करो, फ्रूट्स को इंक्लूड करो, फास्ट फूड को अवॉइड करो। I will not say no, it's a wrong word here, but avoid fast food जितना ज़्यादा हो सके। It will help you in long hours of studies. Entertainment, very very important, the last one, entertainment. अपने फ्री टाइम को कुछ लोग बोलते हैं एंटरटेनमेंट करना ही नहीं है, बिल्कुल बकवास बात है, बिल्कुल मत सुनना उनकी बात। Enjoy your free time. जो आठ आवर्स मैंने आपको बोला उसमें से अगर आपको फ्री टाइम के लिए आप निकाल पाते हो एंटरटेनमेंट के लिए, बहुत अच्छी बात है। दोस्तों से बात करो, बिचिंग करो, गॉसिपिंग करो, फैमिली के साथ बात करो। अगर कोई आपके लाइफ में स्पेशल पर्सन है तो उनसे भी बात करो। Give them also the time. Balance is very important. Avoid motivational videos too much, overdose. बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल वीडियोस नहीं देखना है क्योंकि वो आपको हमेशा एक किक देगा। It will give a kick but it will not be helpful in a wrong long run, because discipline will be the only thing which will help you in the long run. So disciplinary videos देखो, अगर आपको कोई सिखाता है डिसिप्लिन कैसे फॉलो करना है, not the motivational thing. Eleventh, green light red light. Timings fix होने चाहिए, कब स्टार्ट करना है कब स्टॉप करना है। रात को दस बजे अगर आपको स्टॉप करना है, इट मीन्स कि अगर आप वहाँ तक पहुँच गए नौ पचपन में, अगर आपने एक क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया तो बाकी पाँच मिनट आप छोड़ दोगे, क्योंकि आप फिर उसको दस बज के दस मिनट तक लेके नहीं जाना चाहोगे, क्योंकि फिर वो फिर एक दिन होगा, अगले दिन वो दस बीस हो जाएगा, फिर तीसरे दिन वो ग्यारह हो जाएगा, तो your totally routine will be totally destroyed. ये काम नहीं करना है। कब ग्रीन लाइट है कब रेड लाइट है पता होना चाहिए। There will be bad days but don't beat yourself. अपने आप को तोड़ना नहीं है ज़्यादा। एक दिन हुआ, रूटीन फॉलो नहीं हुआ, स्टडीज़ नहीं हो पाए, अपने आप को तोड़ना नहीं है ज़्यादा, अपने आप को ज़्यादा ब्लेम नहीं करना है। नेक्स्ट डे सेम चीज़ को रिपीट करना है जो आपने स्टार्ट किया था। मूव ऑन करना सीखो, very important. Now the last one, that is group study. ये एक बहुत ही फेमस चीज़ है जिसका गलत इस्तेमाल भी होता है। इसको कैसे टैकल करना ये जानना इंपॉर्टेंट है। Choose your group wisely for study, क्योंकि अगर आपने चूज़ नहीं किया तो आप सिर्फ टेलीग्राम के क्वेश्चन सॉल्व करते रह जाओगे। टेलीग्राम पे क्वेश्चंस आते हैं, यूपीएससी के क्वेश्चंस आ गए हैं, इसको सॉल्व कर लो, इंटरव्यू के क्वेश्चंस आ गए, इसको सॉल्व कर लो, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, solve. Please limit your studies also.
And the last one, subscribe to the channel for more useful videos and like, subscribe, share, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये नहीं होगा फिर मैं भी यहाँ से चीज़ों को प्रोवाइड नहीं कर पाऊँगा। So this is fuel for me, so that's totally dependent upon you. आपके ऊपर है कि आप अपने इस क्रिएटर को कैसे सपोर्ट करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करके एंड वीडियोस को शेयर करके। होपफुली ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। उम्मीद करता हूँ कि बहुत जल्द एक और बहुत बेहतरीन वीडियो के साथ आप तक पहुँचने की कोशिश करूँगा, जहाँ पे आपको प्रिपरेशन स्ट्रेटजी के बारे में और ज़्यादा अच्छे तरीके से समझा सकूँ। अभी तो मैंने टाइम अलॉटमेंट बताई है, इसके बाद सब्जेक्ट्स अलॉटमेंट भी बताऊँगा। टाइमिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉलो करना चैनल को, मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बैठो। Thank you very much, bye bye.